जौनपुर। क्लास टेंथ के लिए इंग्लिश प्रोज के साथ। क्लास टेंथ के लिए इंग्लिश प्रोज के साथ मैं बच्चों आप लोगों से जुड़ रहा हूँ। ये पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा एक टेस्टामेंट है जो यहाँ पर आप लोगों को दिया जा रहा है, यानी वसीयतनामा। पंडित जवाहरलाल नेहरू के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। अगर हम इनके जन्म और मृत्यु की बात करें तो टॉप पे लिखा गया है 1889। बाल दिवस भी मनाया जाता है इनके जन्म को लेकर के। 1889, 1964 इनकी डेथ दिया है। तो 14 नवंबर 1889 का जन्म है, जिसको हम बाल दिवस के रूप में भी मनाते हैं। आइए देखते हैं अबाउट द ऑथर। लेसन का नाम है द गंगा। इन्होंने भारतवर्ष की पुनीत नदी गंगा के बारे में विस्तृत अपने भावों को पैदा, लिखा है, अपने भावों के बारे में, उनके विचार क्या हैं गंगा को लेकर के। साथ साथ भारत के लोगों से जो उनको प्रेम मिला है, स्नेह मिला, उसका भी उन्होंने जिक्र किया है। यहाँ तक समूचे भारत को समेटने का उन्होंने काम किया है। उत्तर से निकलने वाली गंगा के उद्गम स्थान से लेकर के बंगाल की खाड़ी तक गंगा के गिरने का जिक्र किया है इन्होंने। साथ साथ मैदानी क्षेत्रों और समुद्री क्षेत्रों का इन्होंने वर्णन किया। इस तरह समूचे भारतवर्ष को इन्होंने अपने इस लेख के माध्यम, इस टेस्टामेंट वसीयतनामा में इन्होंने बांधने का प्रयास किया है। अबाउट द ऑथर देख लेते हैं। Pandit Jawaharlal Nehru, the first prime minister of India, was the true builder of modern India. True builder मतलब सच्चे, बिल्डर माने निर्माता, मॉडर्न इंडिया माने आधुनिक भारत। यानी पंडित जवाहरलाल नेहरू प्रथम प्रधानमंत्री वर्तमान भारत के सच्चे निर्माता थे, यानी भारत को नवीन दिशा प्रदान करने में इनका अहम योगदान था। He was also a well known writer, वे अच्छे लेखक के रूप में भी जाने जाते थे। हिज फेमस बुक्स आर, उनकी प्रसिद्ध पुस्तकें हैं, क्या हैं भैया? The discovery of India, glimpses of the world history and autobiography. He was man of international repute. Repute यानी रिप्यूटेशन की बात कर रहा है। वह अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त व्यक्ति थे। अगर हम बात करें पंडित जवाहरलाल नेहरू की आज़ादी में इन्होंने अहम योगदान दिया था। गांधी जी के साथ रह कर के असहयोग आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन में भाग लेकर के इन्होंने भारत को अंततः उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद कराने के पश्चात प्रथम प्रधानमंत्री के रूप में अपने को स्थापित किया। आइए अबाउट द लेसन देख लेते हैं। इसमें गंगा के बारे में जिक्र किया गया लेसन में मैंने आपको बताया ही है। The Ganga is an extract from the last will and testament of Pandit Jawaharlal Nehru. ये पंडित जवाहरलाल नेहरू का जो गंगा लेसन है, अंतिम रचना है। इन्होंने क्या लिखा है? Will and testament. Will माने इच्छा पत्र, टेस्टामेंट यानी वसीयतनामा, जिनमें इन्होंने अपना इच्छा पत्र लिखा है, वसीयतनामा लिखा है पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। He expresses his gratitude. Gratitude means होता है कृतज्ञता, एक्सप्रेस माने दर्शाना। ही एक्सप्रेसेस हिज ग्रेटिट्यूड, वह अपनी कृतज्ञता दर्शाते हैं to the people of India, Bharat के लोगों के प्रति, फॉर their love, उनके प्रेम के, एंड अफेक्शन और स्नेह के प्रति, यानी उनके प्रेम और स्नेह के प्रति वह अपनी कृतज्ञता इस रचना में दर्शाते हैं। अब लव क्या है, अफेक्शन क्या है, थोड़ा इसको भी समझ लीजिए। देखिए, लव माने प्रेम होता है। प्रेम और प्रीति की बात करें तो प्रेम एकांगी होता है और प्रीति जब दोनों पक्ष एक दूसरे से प्रेम करते हैं तो प्रीति बन जाती है। तो लव की बात करें तो बड़े लोगों के साथ, जैसे हम आपसे प्रेम करते हैं, आप भी हमसे प्रेम करते हैं। लेकिन अफेक्शन मतलब होता है स्नेह, जो बड़ों से केवल प्राप्त होता है, इसलिए दो शब्द आया, लव एंड अफेक्शन। वह भारत के लोगों के द्वारा दिए गए उनके प्रेम और स्नेह के प्रति अपना, अपनी कृतज्ञता दर्शाते हैं। आगे अगली लाइन देखिए। He is also grateful to his colleagues who were his fellow partners. Colleagues सहकर्मी, जिनके साथ काम करते हैं उसको कलीजे, कलीज भी कहते हैं। He is also grateful, grateful माने भी कृतज्ञ का भाव है। टू his colleagues, अपने सहकर्मियों के प्रति भी वह कृतज्ञता ज्ञापित करते हैं। Who were his fellow partner, fellow माने साथी, पार्टनर माने भी साथी, जो उनके साथी रहे थे, अर्थात उनके जीवन के कार्यों में उनके साथ जुड़े रहे थे, उनके प्रति भी, अपने सहकर्मियों के प्रति भी वो कृतज्ञता दर्शाते हैं। Nehru wants that his body should be cremated. Cremated माने होता है दाह संस्कार, बॉडी मतलब शरीर। Nehru wants that his body should be cremated. Nehru ji चाहते हैं उनके शरीर का दाह संस्कार किया जाए आफ्टर his death, उनकी मृत्यु के पश्चात, मृत्यु के पास पश्चात उनका दाह संस्कार किया जाए। ऐसा उन्होंने क्यों कहा, आगे आपको मिलेगा लेसन में। ही विशेष, वह इच्छा रखते हैं that a handful of his ashes, handful माने होता है मुट्ठी भर के, his ashes मतलब उनकी राख, अर्थात उनके शरीर की एक मुट्ठी राख, be immersed in the Ganga, immerse मतलब होता है फैला दी जाए, इन द गंगा माने गंगा नदी में, गंगा नदी में उनकी मुट्ठी भर राख प्रवाहित कर दी जाए। इमर्ज्ड डुबोना होता है, यानी प्रवाहित करने के सेंस में यहाँ होगा।
इमर्ज मतलब सेंस होता है, नेचुरल सेंस जो होता है डुबोने से होता है। And the major portion, major मतलब शेष, पोर्शन माने हिस्सा भाग, ऑफ देम माने उस राख का, और उस राख का शेष हिस्सा बी स्कैटर्ड, स्कैटर्ड मतलब फैला दिया जाए, ओवर द फील्ड्स मतलब खेतों में। कहाँ के खेतों की बात कर रहे हैं? भारतवर्ष के उस विस्तृत मैदानी या खेतिहर क्षेत्रों में स्कैटर्ड मतलब फैला दिया जाए। देखिए यहाँ गांधी जी ने एक चीज़ तो साबित होती है, गांधी जी बड़े चतुर लेखक थे। भारत के प्रधानमंत्री होने के साथ साथ उन्होंने लोगों को एक सूत्र में बांधने का काम इस रचना के माध्यम से किया है। उन्होंने बताने का प्रयास किया, अगर मैं विदेश में मर जाऊं, कहीं दूर मर जाऊं, अपने हिंदुस्तान से बाहर मर जाऊं, तो मेरा दाह संस्कार वहीं कर दिया जाए, यानी मेरी बॉडी को लाया न जाए, लेकिन मेरे दाह संस्कार करने के पश्चात मेरे उस राख का शेष हिस्सा कई तरीकों से, जैसा गंग, गंगा नदी में प्रवाहित करने की बात उन्होंने कहा, खेतों में फैलाने की बात कहा है, तो ऐसा उन्होंने करने का जो एक अपना टेस्टामेंट दिया है, वसीयतनामा दिया है, विल अपनी इच्छा प्रकट की है, उसके संबंधित ये रिलेटेड आपका लेसन है। आइए देखते हैं। देखिए एक चीज़ बच्चों हम आपको और बताना चाहेंगे, अगर हम बात करें द गंगा और इसके बाद जो लेसन आएगा द सुकराट्स यानी सुकरात का लेसन आएगा, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट लेसन हमेशा रहे हैं। अब तक के किसी बोर्ड एग्जामिनेशन में, हाई स्कूल के फाइनल एग्जामिनेशन के लिए ये, ये जो है <clears throat> सबसे महत्वपूर्ण लेसन्स में इनका स्थान रहा है। ऐसा कभी नहीं रहा है कि इनसे कभी क्वेश्चंस न आए हों या पैराग्राफ न आया हो। इसलिए मैं ये चाहूँगा कि आप लोग बड़ी बारीकी से इस चीज़ को ध्यान में देते हुए सुनते हुए चलिए। एक चीज़ मैं और आपको बताऊंगा, पिछले कभी भी मैंने, चूँकि 25 वर्ष का मेरा अनुभव है, यद्यप मैं क्लास नहीं लेता हूँ, शर्मा जी क्लास आपको पढ़ा रहा हूँ बच्चों, और क्लास न लेने के साथ, लेकिन मैंने जब भी जानने का प्रयास किया तो द गंगा को लेकर के बच्चे कहते हैं थोड़ा सर कम समझ में आया, क्योंकि इसमें भाव थोड़ा ऐसा पीएम आपके first prime minister Pandit Jawaharlal Nehru ने जो अपना भाव दिया थोड़ा ज़रूर क्रिटिकल है, कठिन है, लेकिन ऐसा नहीं है कि बहुत कठिन है। आप ईमानदारी से ध्यानपूर्वक सुनेंगे तो निश्चित रूप से समझते जाएंगे। देखिए अब बता रहे हैं यहाँ पर गांधी जी, I have received, देखिए प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का ये वाक्य है, सेंटेंस है, क्योंकि किसी परफेक्ट टेंस में थर्ड फॉर्म लगती है। I have received, मैंने प्राप्त किया है, मैं प्राप्त कर चुका हूँ या मुझे मिला है। सो मच लव, इतना अधिक प्रेम, एंड अफेक्शन और स्नेह। मुझे भारतवासियों से, यहाँ आपको जोड़ना पड़ेगा क्योंकि आगे दिया है Indian people. I have received so much love and affection from the Indian people. अब आपको इंडियन पीपल से शुरू करना है। मुझे भारत के लोगों से इतना अधिक प्रेम और स्नेह मिला है। That nothing that I to do, अब इसको देखिए, that I to do, that I to do, that किसके लिए? उसके प्रति जो प्रेम और स्नेह मिला। आई टू डू मतलब मैं कुछ भी करूं, दैट नथिंग ऑप्शन से आपको यहाँ मिलेगा। पूरा फिर से देखिए, भारतवर्ष के लोगों से इतना अधिक प्रेम मुझे और स्नेह मिला है कि मैं कुछ भी करूं। अब आगे देखिए, दैट आई टू डू मैं कुछ भी करूं, can repay even a small fraction. Repay मतलब अदा करना, इवन माने यहाँ तक कि, ए स्मॉल मतलब एक छोटा, फ्रैक्शन माने अंश, ऑफ इट माने उसका। अब पूरा देखिए, उसका एक अंश भी लौटा नहीं सकता। रिपे माने लौटाना, अदा करना, कैन रिपे माने अदा करना के अर्थ में है, स्मॉल फ्रैक्शन मतलब एक अंश मात्र भी। अब पूरा क्या अर्थ बन जाएगा आपको, मुझे भारतवासियों से इतना अधिक प्रेम और स्नेह मिला है कि मैं कुछ भी करूं, यानी कुछ भी कर लूं, उसका एक अंश भी लौटा नहीं सकता। किनको? भारतवर्ष के लोगों की बात कर रहे हैं। आगे क्या कहते हैं, एंड इंडीड, और वास्तव में, इंडीड मतलब इनफैक्ट, वास्तव में, सचमुच में, there can be no repayment, there can be no repayment, repayment मतलब प्रतिदान करना, वापस करना, और वास्तव में प्रतिदान नहीं हो सकता। किसका? देखिए, and indeed there can be no repayment of so precious, precious इसको पढ़ते हैं, प्रेशियस हम लोग कहते हैं, precious a thing as affection. देखिए, और वास्तव में स्नेह जैसी अमूल्य वस्तु का, प्रेशस थिंग है, देखिए अमूल्य, क्योंकि इसका मोल नहीं आंका जा सकता। माँ बच्चों को जो स्नेह देती है उसका क्या मोल हम आप देंगे, दे पाएंगे? नहीं दे पाएंगे। इसलिए कहते हैं there can be no repayment of so precious a thing as affection. वास्तव में स्नेह जैसी अमूल्य वस्तु का प्रतिदान हो भी नहीं सकता। प्रतिदान मतलब वापसी। क्लियर हो गया, समझ में आ गया होगा। फिर से देख लीजिए, मुझे भारतवासियों से इतना अधिक प्रेम और स्नेह मिला है कि मैं कुछ भी करूं, यहाँ दिया दैट आई टू डू, मैं कुछ भी करूं उसका एक अंश भी लौटा नहीं सकता, और वास्तव में स्नेह जैसी अमूल्य वस्तु का प्रतिदान हो भी नहीं सकता। हमको लगता है आप, आप लोग वर्ड्स क्लियर कर गए होंगे। चले आगे।
Many have been admired, many मतलब कई लोगों की बात कर रहे हैं, एडमायर्ड, एडमायर्ड मतलब होता है प्रशंसा के अर्थ में। अब देखिए मेनी have been admired, बहुत लोगों की, कई लोगों की, अनेकों लोगों की प्रशंसा की गई है। अब इस भाव को समझिए, यानी मुझसे पहले भारतवर्ष के बहुत सारे ऐसे लोग रहे हैं जिनकी प्रशंसा की गई। जैसे हम बात करें प्रशंसा के पात्र कौन-कौन रहे आज़ादी के दौरान, या ऐसे कौन उत्कृष्ट लोग रहे जिन्होंने भारत में कुछ ऐसा किया है जिनकी प्रशंसा की गई होगी। अगर हम बात करते हैं तो चंद्रशेखर आज़ाद, भगत सिंह आदि लोगों के नेता सुभाष चंद्र जी के लोगों को जरूर प्रशंसा करते हैं, आज भी की गई होगी। तो वही बताते हैं मेनी have been admired, अनेक अनेक लोगों की प्रशंसा की गई है। ठीक, some have been revered, revered मतलब होता है रिस्पेक्ट, सम्मान से। सम हैव बीन, और कुछ लोगों को सम्मान दिया गया है, यानी मुझसे पहले की बात कर रहे हैं, बहुत सारे लोगों की प्रशंसा की गई है और कुछ लोगों को सम्मान दिया गया। अब सम्मान की बात करें तो सम्मान जैसे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को बड़ा सम्मान मिला, मिला कि नहीं मिला? नेता सुभाष चंद्र को भी सम्मान की दृष्टि में हमेशा रखा गया है, और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी सम्मान की दृष्टि से आपके प्रथम प्रेसिडेंट रहे हैं। तो वही बताते हैं अनेक लोगों की प्रशंसा की गई है, कुछ को सम्मान दिया गया है। ठीक, मेनी have been admired, अनेक लोगों की प्रशंसा की गई है। सम have been रिवॉर्ड, कुछ लोगों को सम्मान दिया गया है। अब आगे अपने लिए बताते हैं, but the affection of all classes, लेकिन affection of the all classes, affection मतलब स्नेह, ऑफ ऑल क्लासेस का तात्पर्य क्लास माने वर्ग, क्लास माने वर्ग, वर्ग का मतलब यहाँ जितने भी वर्ग, चाहे हिंदू संप्रदाय के लोग रहे हों, मुस्लिम क्रिश्चियन रहे हों, ईसाई रहे हों, जातियाँ रही हों तमाम, तो वही बता रहे हैं। But the affection of all classes, लेकिन मुझे तो भारतीयों के सभी वर्गों का स्नेह, ऑफ द इंडियन पीपल, यानी भारतवर्ष के सभी वर्गों का स्नेह, हैज़ कम टू मी, जो मुझे प्राप्त हुआ है, in such abundant measure, abundant measure माने प्रचुर मात्रा में, अधिक मात्रा में। <clears throat> लेकिन बताते हैं क्या है, परंतु, बट मतलब लेकिन या परंतु, परंतु मुझे तो भारतीयों के सभी वर्गों का स्नेह इतनी प्रचुर मात्रा में मिला है, that I have been overwhelmed by it. Overwhelmed मतलब भाव विभोर हो जाना, अभिभूत हो जाना, कि मैं, ठीक ना, कि मैं उससे अभिभूत हो गया हूँ, यानी भाव विभोर हो गया हूँ। अब क्लियर हो गया? बता रहे हैं बहुत सारे लोगों की प्रशंसा की गई है, कुछ लोगों को सम्मान दिया गया है, लेकिन भारत के सभी वर्गों से जो मुझे स्नेह इतनी अधिक मात्रा में मिला, मैं उससे भाव विभोर हो गया हूँ, अभिभूत हो गया हूँ। चाहे अभिभूत समझिए चाहे भाव विभोर, ओवरवेल्म्ड।
I can only express the hope. अब यहाँ देते हैं I can, एकदम टॉप पे लाइन आपकी आ गई है, क्योंकि आपको स्टडी करने में थोड़ा प्रॉब्लम ना हो। कुछ बच्चे ऐसे हैं ध्यान भटकता है, लाइन नहीं समझ पाते कहाँ मैं पढ़ा रहा हूँ। देखिए, I can only express the hope, express मतलब मैंने बताया था आपको दर्शाना, व्यक्त करना। मैं केवल एक आशा व्यक्त कर सकता हूँ। I can only express the hope, मैं केवल आशा व्यक्त करता हूँ। That in the remaining years, remaining मतलब मेरे जीवन के शेष वर्ष, रिमेन माने शेष होता है years. That in the remaining years I may live, अपने जीवन के शेष वर्षों में मैं जीवित रहता हूँ। I shall not be unworthy, unworthy का मतलब होता अयोग्य, वर्दी माने योग्य। I shall not be unworthy, मैं अपने देशवासियों के प्रति अयोग्य नहीं होऊँगा। ऑफ माई पीपल यहाँ दिया है, मैं अपने देशवासियों के प्रति अनवर्दी अर्थात अयोग्य नहीं होगा, एंड their affection और उनके स्नेह के प्रति। अब क्या कहते हैं फिर से देख लीजिए। I can only express the hope that in the remaining years I may live, I shall not be unworthy of my people and their affection. अब क्या कहते हैं यहाँ, मैं केवल यह आशा ही व्यक्त कर सकता हूँ, एक्सप्रेस द होप, आशा ही व्यक्त कर सकता हूँ कि अपने जीवन के शेष वर्षों में, दिया है in the remaining years I may live, अपने जीवन के शेष वर्षों में, I shall not be unworthy of my people and their affection, मैं अपने देशवासियों के तथा उनके स्नेह के अयोग्य नहीं होऊँगा। समझ में आया कि नहीं आया? एकदम समझ में आ गया होगा। अब एक चीज़ और बता दें बच्चों आपको, अगर यह लेसन मान लीजिए आपके पैराग्राफ बेस्ड क्वेश्चन के आधार पर आ जाता है तो किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है, आता है पक्का आता है, किसी भी लेसन से आएगा तो आएगा, write the name of the lesson from which the above passage has been taken, who is the author of the lesson. ये अब जरूर क्वेश्चन आता है। यह गद्यांश जिस पाठ से लिया गया उस पाठ का नाम लिखिए, इस पाठ के लेखक कौन हैं, तो आप कैसे लिखेंगे, नेम ऑफ द लेसन करके डाल देंगे the Ganga, name of the writer करके डाल देंगे पंडित जवाहरलाल नेहरू। इस तरह से आपका पहला क्वेश्चन हो गया। अगर इस पैराग्राफ की हम बात करें तो और किस प्रकार के क्वेश्चन आ सकते हैं। दो तीन क्वेश्चन आते हैं जिसमें एक मीनिंग वाला दे देता है, जैसे क्वेश्चन दे सकता है what is the most precious thing which Nehru has received, मूल्यवान चीज़ क्या है जो नेहरू प्राप्त की है, तो आंसर आप देंगे the most precious thing which Nehru has received. इतना तो आपको क्वेश्चन से मिल जाएगा। Is love and affection from Indian people, इतना जोड़ना पड़ेगा आपको। तीसरा क्वेश्चन क्या बन सकता है, what has overwhelmed Nehru, क्या चीज़ नेहरू को भाव विभोर कर दी? Can one repay love and affection, क्या प्रेम और स्नेह को वापस लौटाया जा सकता है या प्रतिदान किया जा सकता है? तो आंसर कहेंगे आप, the huge affection of all classes of Indian people has overwhelmed Nehru. उसमें आपके पैराग्राफ मिल जाएगा, केवल आपको जोड़ना पड़ेगा has overwhelmed Nehru. Love and affection can not be repaid, यहाँ can not be repaid third form लगा देंगे, बी लगेगा तो ये इस तरह से आपका क्वेश्चन क्लियर हो जाएगा। एक क्वेश्चन और बन सकता है, how does Pandit Nehru compare himself with other people, यानी अपनी तुलना पंडित नेहरू ने अन्य लोगों से किस प्रकार की है? तो आपका आंसर बन जाएगा, Pandit Nehru compares himself with other people saying that he would not be unworthy of them in his remaining years. एक क्वेश्चन जो मैंने मीनिंगफुल बताया था वो आ सकता है, what is the meaning of abundant measure. इसमें आया एबंडेंट मीजर प्रचुर मात्रा मैंने बताया था ना, तो इसका अर्थ आप क्या लिखेंगे? It means very large number, it means very large number. ठीक, इस तरह से क्वेश्चन आ सकते हैं। अब आगे देखिए सेकंड पैराग्राफ चलते हैं। To my innumerable innumerable comrades and colleagues, I owe an even deeper debt of gratitude. We have been joint partner in great undertakings and have shared the triumphs and sorrows which inevitably accompany them. अब देखिए, टू माई इनन्यूमरेबल, इनन्यूमरेबल का मतलब होता असंख्य, कॉमरेड्स मतलब सहयोगी, एंड कलीजेज माने सहकर्मी। कॉमरेड माने सहयोगी जो सहयोग करते हैं, और कलीजेज माने सहकर्मी जो साथ काम करते हैं। आई ओ, ओ मतलब होता है ऋणी, आभारी। And even deep, deeper debt of gratitude, gratitude मतलब होता है कृतज्ञता। डीपर डेप्ट मतलब होता है यहाँ अधिक आभारी से, अधिक कर्जदार से। अब पूरा अर्थ क्या बनेगा, जो शाब्दिक अर्थ आपका बनेगा, साहित्यिक अर्थ बनेगा, मैं अपने असंख्य सहयोगियों और सहकर्मियों के प्रति और भी अधिक आभारी हूँ। To my innumerable comrades and colleagues I owe an even deeper debt of gratitude. मैं असंख्य अपने सहयोगियों और सहकर्मियों के प्रति और अधिक आभारी हूँ। क्यों ऐसा उन्होंने आभार व्यक्त किया है? वही साथ साथ मिलकर काम किए हैं। कुछ लोगों ने मेरा सहयोग किया है भारत को बनाने, भारत निर्माण में। आगे क्या कहते हैं, we have been joint partner in great undertaking. Joint partner मतलब साथ मिल करके, अंडरटेकिंग मतलब होता संघर्ष, दुख की बात। And have saved the triumphs and sorrow, triumphs मतलब विजय, सारोज माने दुख। Which inevitably, inevitably, inevitably accompany them. अब इसका अर्थ थोड़ा देखिए, इनविटली माने अनिवार्य रूप से, ए कंपनी माने साथ जुड़े हैं। अब पूरा अर्थ क्या हो जाएगा, जरा पूरा ऊपर से देख लीजिए। अपने असंख्य सहयोगियों और सहकर्मियों के प्रति मैं और भी अधिक आभारी हूँ। हम लोग महान कार्यों में, वी हैव बीन ज्वाइंट दिया है, हम लोग महान कार्यों में सहभागी रहे हैं, joint partner, we have been joint partner in great undertaking. Great undertaking मन महान कार्य की बात कर रहे हैं। हम लोग महान कार्यों में सहभागी रहे हैं और उन विजयों तथा दुख को साथ साथ सहन किया है। एंड हैव शेयर्ड, शेयर्ड मतलब हिस्सा लिया, मतलब सहन किया है। क्या सहन किया है, क्या हिस्सा लिया है? द ट्रम्प्स एंड सारोज, विजयों और दुखों में। अब पूरा अर्थ क्या हो गया? हम लोग महान कार्यों में सहभागी रहे हैं और उन विजयों तथा दुखों को साथ साथ सहन किया है। नीचे लाई लाइन है, which inevitably accompany them, which inevitably accompany them. इसका अर्थ क्या हो गया? जो अनिवार्य रूप से उनके साथ जुड़े, उनके साथ मतलब अपने सहकर्मियों और सहयोगियों के प्रति। पूरा अर्थ इसका देख लीजिए। अपने असंख्य सहयोगियों और सहकर्मियों के प्रति मैं और भी अधिक आभारी हूँ। हम लोग महान कार्यों में सहभागी रहे हैं और उन विजयों तथा दुखों को साथ साथ सहन किया जो अनिवार्य रूप से उनके साथ जुड़े हैं। अब आगे बताते हैं अपना विल, इच्छा बताते हैं। क्या बताते हैं? व्हेन आई डाई, जब मेरी मृत्यु हो, आई शुड लाइक, मैं चाहूँगा, माई बॉडी, मेरा शरीर, टू बी क्रिमेटेड माने दाह संस्कार कर दिया जाए। जब मेरी मृत्यु हो तो मैं चाहूँगा मेरे शरीर का दाह संस्कार कर दिया जाए। ये तो सरल है, आप समझ गए होंगे। If I die in foreign country, if माने होता यदि, यदि मैं विदेश की धरती पर मरूं, अर्थात मैं विदेश में मरूं, ठीक ना, यदि मेरी मृत्यु विदेश में हो, my body should be cremated there, मेरे शरीर का दाह संस्कार वहीं कर दिया जाए, देयर मतलब वहीं कर दिया जाए। एंड माई एसेस, और मेरी राख, सेंड टू इलाहाबाद, इलाहाबाद भेज दी जाए। यदि मेरी मृत्यु विदेश में हो तो मेरे शरीर का दाह संस्कार वहीं कर दिया जाए था राख को इलाहाबाद भेज दिया जाए। अब आगे देखिए, यहाँ अपना बचाव करते हैं कि इलाहाबाद भेजने के प्रति गांधी जी क्या कहना चाहते हैं, आगे बचाव के लिए क्या कहते हैं। ये small handful of these ashes, small handful मतलब एक छोटी मुट्ठी कहने का तात्पर्य, यानी थोड़ा, दीज एसेस मतलब इन राखों का, should be thrown in the Ganga, should be thrown in the Ganga माने गंगा में प्रवाहित कर दिया जाए। एक मुट्ठी भर भाग मेरी राख का गंगा में प्रवाहित कर दिया जाए। आगे क्या कहते हैं, And major portion of them, और शेष भाग, अधिकांश भाग, मतलब थोड़ा सा गंगा में मेजर पोर्शन मतलब अधिकांश भाग, जो बड़ा हिस्सा है। And the major portion of them disposed of in the manner indicated below. Manner माने तरीका, इंडिकेटेड माने दर्शाया गया है, बिलो माने नीचे, डिस्पोज्ड माने समापन किया जाए, डिस्पोज्ड माने समापन करना। और अधिकांश भाग का समापन निम्नलिखित ढंग से किया जाए, मतलब जो एक मुट्ठी राख तो गंगा प्रवाहित कर दिया जाए, और अधिकांश भाग का समापन निम्नलिखित ढंग से किया जाए, मतलब जो नीचे लिखने अब जा रहे हैं। No part of these ashes, इस राख का थोड़ा सा भी हिस्सा नहीं, शुड बी रिटेन्ड। रिटेन्ड मतलब होता संभाल कर रखना, बचा कर रखना। आर प्रिजर्व, प्रिजर्व मतलब सुरक्षित रखना, रिटेन्ड माने बचा कर रखना, ध्यान दीजिएगा, और प्रिजर्व माने सुरक्षित रखना, यानी बचा कर रखें बाद में खर्च करेंगे होगा, और प्रिजर्व माने सुरक्षित रख दीजिए जीवन भर के लिए या बहुत सालों के लिए। इसलिए दो शब्द आए, रिटेन्ड और प्रिजर्व्ड। रिटेन्ड माने बचा कर रखना, प्रिजर्व्ड माने सुरक्षित रखना। अब आगे क्या कहते हैं, इस राख का, no part of these ashes, इस राख का कोई भाग शुड बी रिटेन्ड, बचा करके या संभाल करके, और प्रिजर्व अथवा सुरक्षित करके न रखा जाए। अब पूरा अर्थ क्या हो गया, जब मेरी मृत्यु हो तो मैं चाहूँगा कि मेरे शरीर का दाह संस्कार किया जाए। यदि मेरी मृत्यु विदेश में हो तो मेरे शरीर का दाह संस्कार वहीं कर दिया जाए तथा राख को इलाहाबाद भेज दिया जाए। इस राख की एक मुट्ठी भर भाग गंगा में प्रवाहित कर दिया जाए और उसके अधिकांश भाग का समापन निम्नलिखित ढंग से किया जाए। इस राख का कोई भी भाग बचाकर या संभाल कर अथवा सुरक्षित न रखा जाए। क्लियर हो गया। अब सेकंड पर आते हैं। अब देखिए, इलाहाबाद की बात कर दी, गंगा की बात कर दी, तो यहाँ थोड़ा बचाव अपना कर रहे हैं, कहीं धार्मिक भावना से प्रेरित लोग मुझे मान न लें, क्योंकि गांधी जी के साथ एक बात तो जुड़ी ही गई थी बाद में, क्योंकि आप जानते हैं श्रीमती इंदिरा गांधी जी फिरोज़ गांधी के साथ, जो फिरोज़ खान एक मुस्लिम संप्रदाय के थे, उनके साथ उनकी मैरिज हो गई थी। अब इस बात को यहाँ बचाने का प्रयास कर रहे हैं। बहरहाल ये ऊंची बातें हैं, इसमें हमको नहीं जाना है। आइए देखते हैं। My desire to have a handful of my ashes thrown in Ganga at Allahabad has no religious significance. Religious मतलब होता धार्मिक, सिग्निफिकेंस मतलब होता महत्व। अब पूरा देखिए, my desire to have a handful of my ashes, अब यहाँ संभाल रहे हैं, जहाँ तक मेरा अपना संबंध है, डिजायर मतलब इच्छा, किसका, my ashes thrown in Ganga, Allahabad में गंगा मतलब एक मुट्ठी राख प्रवाहित करने के पक्ष में। अब कहते हैं जहाँ तक मेरा अपना संबंध है इलाहाबाद में गंगा में मेरी मुट्ठी भर राख प्रवाहित कर किए जाने की इच्छा के पीछे नो रिलीजियस सिग्निफिकेंस, कोई धार्मिक महत्व की बात नहीं है। मतलब ऐसा लोग न समझ लें कि ये तो हिंदूवादी हैं, इसलिए यहाँ इन्होंने बचाया है my desire to have handful of my ashes thrown in Ganga at Allahabad has no religious significance. मेरे राख का मुट्ठी भर गंगा में प्रवाहित करने के पीछे मेरा कोई धार्मिक महत्व नहीं, अर्थात मेरी धार्मिक भावना नहीं है। So far as I am concerned, concerned माने संबंधित, यानी मेरा संबंध इस धार्मिक महत्व के प्रति नहीं है, मेरी कोई धार्मिक भावना नहीं है। I have no religious sentiment in the matter. यहाँ देखिए, I have no religious sentiment in the matter, sentiment माने भावना, मैटर माने मामले में, विषय में। इस विषय में मेरी कोई भी धार्मिक भावना नहीं है। यानी इन्होंने बचाया कि जहाँ तक मेरा अपना संबंध इलाहाबाद में गंगा में मेरी मुट्ठी भर राख प्रभावित की जाने की इच्छा के पीछे कोई धार्मिक महत्व की बात नहीं है, इस विषय में मेरी कोई भी धार्मिक भावना भी नहीं है, यानी रिलीजियस सेंटीमेंट भी नहीं है। अब आगे बताते हैं भैया, आप जानते हैं गांधी जी कहाँ पैदा हुए थे? इलाहाबाद में। इन्होंने अपना आनंद भवन भी सरकारी खजाने में दे दिया, अर्थात सरकार को दान दे दिया, भारत माता को दान दे दिया है। तो कुछ बात तो ऐसी थी गांधी जी जो भी आज भी आदरणीय और सम्माननीय माने जाते हैं। आगे कहते हैं I have been attach to the Ganga. अब बताते हैं I have been attach to the Ganga and Jamuna rivers in Allahabad ever since my childhood. Childhood माने बचपन काल से ही, मैं बचपन से इलाहाबाद की गंगा और यमुना से जुड़ा रहा हूँ। भाई मैं पैदा हुआ था, गंगा जमुना हमारी थी, अर्थात मैं इलाहाबाद में था। यही बचाने के लिए कह रहा है I have been attach to the Ganga and the Jamuna rivers in Allahabad ever since my childhood and as I have grown older, और जैसे जैसे मैं बड़ा होता गया या बड़ा हुआ, this attachment has also grown, यह लगाव भी प्रबल होता गया, बढ़ता गया। फिर से देख लीजिए, आई बिन अटैच, फिर देख लीजिए, मैं बचपन से इलाहाबाद की गंगा और जमुना से जुड़ा रहा हूँ और जैसे जैसे मैं बड़ा हुआ, जैसे जैसे मैं बड़ा हुआ, as I have grown older, जैसे जैसे मैं बड़ा हुआ, this attachment has also grown, यह लगाव भी प्रबल होता गया, अर्थात बढ़ता गया। अब आगे कहते हैं I have watched, मैंने देखा है, वॉच माने देखना, there varying mood, varying mood, यहाँ वेरिंग शब्द आया, देखिए परिवर्तित स्वरूप की बात, वेरिंग माने चेंजिंग, मूड मतलब स्वरूप, As the season changed, season मतलब ऋतु, मौसम, चेंज्ड माने बदलते गए। And have often thought of the history, history माने इतिहास, थाट माने विचार किया, एंड मिथ, मिथ माने होता पौराणिक, एंड ट्रेडिशन और परंपरा, एंड सॉन्ग और गीत, एंड स्टोरी और कहानी। जरा फिर से देख लीजिए। I have watched their varying mood as the season change and have often thought of the history and myth and tradition and song and story that have become attached to them through the long ages and become part of their flowing waters. अब इसको ज़रा ध्यान सुनिएगा बच्चों। उन्होंने बताया जैसे जैसे मैं बड़ा हुआ यह लगाव प्रबल होता गया। अब आगे कहते हैं ऋतु परिवर्तन के साथ, ऋतु परिवर्तन के साथ I have watched their varying mood as the season changed. बताते हैं ऋतु परिवर्तन के साथ ही मैंने इन नदियों के परिवर्तित स्वरूपों को भी देखा है। यानी गर्मी के दिनों भी मैंने देखा है गंगा जमुना को, मैं इलाहाबाद में मेरा जीवन पला बढ़ा है। शीत ऋतु को भी मैंने देखा है और वर्षा ऋतु को भी देखा है। तो वही बताते हैं ऋतु परिवर्तन के साथ ही मैंने इन नदियों के परिवर्तित स्वरूप को भी देखा है तथा उस इतिहास, इतिहास हिस्ट्री दिया है ना, इतिहास, पौराणिक कथाएँ, मिथ दिया है, मिथ मतलब पौराणिक कथाओं, ट्रेड एंड ट्रेडिशन परंपराओं, गीतों, कहानियों के बारे में सोचा है। मतलब गंगा को लेकर के जो इतिहास रहा है, पौराणिक कथाओं में जो वर्णन रहा है, जो हमारी परंपरा रही है, जो गंगा के बारे में गीत गाए हैं, उनको भी मैं जाना हूँ। अब आप समझिए इतिहास क्या भैया, आप जानते हैं गंगा जी ये देव नदी थी, पृथ्वी लोक पर इनका निवास नहीं था, इनका इतिहास है। भगीरथ जी अपने पुरखों को, अपने पूर्वजों को उद्धार के लिए इनको धरती पर लाए थे। गंगा जी से अनुवन अनुविनय किया, गंगा जी तैयार हुई तो शिव जी को उन्होंने तैयार किया। शिव जी की जटाओं से निकल करके, अर्थात ऐसी मान्यता है कि शिव जी हिमालय पर्वत पर निवास करते थे, तो हिमालय से उद्गम हुआ है। पौराणिक कथाओं ऐसा मिलता है उदाहरण। परंपरा की बात करते हैं तो परंपरा हमारी रही है कि मान्यता रही है कि गंगा का, गंगा की नदी में स्नान से पाप धुल जाते हैं, गंगा में अस्थियों को प्रभावित करने से व्यक्ति का मोक्ष प्राप्त हो जाता है। गीत और कहानियाँ बहुत सारी गंगा के बारे में जो मैंने बताया अभी आपको थोड़ा, तो वही बताने का प्रयास कर रहे हैं यहाँ पर पंडित जवाहरलाल नेहरू जी। आइए देखिए, अब पूरा देखिए अर्थ। ऋतु परिवर्तन के साथ ही मैंने नदियों के परिवर्तित स्वरूपों को भी देखा था। उस इतिहास, पौराणिक कथाओं, परंपराओं, गीतों, कहानियों के बारे में सोचा है। यहाँ I have watch दे, दिया, दिया है, यहीं से आपको चलेगा।
जो युग युगांतरों से, जो युग युग लॉन्ग एजेस दिया है, युग युगांतर से इन नदियों के साथ जुड़ी हैं और उनके प्रवाहमान जल का एक भाग बन गई है, हिस्सा बन गई है। अब फिर से आप देख लीजिए। I have watched their varying moods as season change, मैं इनके बदलते स्वरूपों को भी देखा हूँ। And have often thought of the history, और उनके इतिहास के बारे में विचार किया हूँ। एंड मिथ, पौराणिक कथाओं के बारे में, एंड ट्रेडिशन, परंपराओं के बारे में, एंड सॉन्ग, गीत के बारे में, एंड स्टोरी, कहानियों के बारे में। That have become attached to them through the long ages, जो युग युगांतरों से इन नदियों के साथ जुड़ी हैं। And become part of their flowing water, और इनके प्रवाहमान, गतिशील, फ्लोइंग मतलब बहते हुए, फ्लोइंग माने बहते हुए, यानी शुद्ध हिंदी में क्या कहेंगे, प्रवाहमान जल का एक हिस्सा बन गई, पार्ट माने हिस्सा, भाग बन गई है। इस तरह से दूसरे का पूरा अर्थ क्या हो जाएगा? जहाँ तक मेरा अपना संबंध इलाहाबाद में गंगा में मेरी मुट्ठी भर राख प्रवाहित किए जाने की इच्छा के पीछे कोई धार्मिक महत्व की बात नहीं है। इस विषय में मेरी कोई भी धार्मिक भावना नहीं है। मैं बचपन से इलाहाबाद की गंगा और यमुना से जुड़ा हूँ और जैसे जैसे मैं बड़ा हुआ यह लगाव भी प्रबल होता गया। ऋतु परिवर्तन के साथ ही मैंने नदियों के परिवर्तित स्वरूपों को भी देखा है था। उस इतिहास, पौराणिक कथाओं, परंपराओं, गीतों, कहानियों के बारे में सोचा है जो युग युगांतरों से नदियों के साथ जुड़ी हुई हैं और इनके प्रवाहमान जल का एक भाग बन गई हैं। इस तरह से बच्चों आप देख सकते हैं कि अर्थ पूरी तरह से मैंने बताने का प्रयास किया है और मैंने ये भी बताया आपको क्वेश्चंस किस प्रकार से आ सकते हैं और आंसर किस प्रकार से दिया जा सकता है। इस तरह से दो आपके पद समाप्त होते हैं। इन दोनों से क्वेश्चन बन सकते हैं थे जो अच्छे मैंने बताया। तो दोनों में सेकंड पार्ट में देख लीजिए, व्हेन या टू माई इन्यूमरेबल कॉमरेड से अगर क्वेश्चन बने कैसे बनेगा, what does the author owe to his comrade and colleagues, ऐसा पूछ सकता है। लेखक अपने मित्रों तथा साथियों से किस रूप में ऋणी है। दूसरा क्वेश्चन इस प्रकार से बन सकता है, what is the desire of the writer after his death, या where should his ashes be sent, या अंतिम जो आता है पूछ सकता है which have the following meaning, countless दे सकता है, burn to ashes as dead body ऐसा भी दे सकता है। तो आंसर आप लिखने के लिए इसका लिख लेंगे इन काउंटलेस मतलब होता है इन्यूमरेबल, और दाह संस्कार का जो मैंने बताया burn to ashes as dead body यानी क्रिमेटेड शब्द आता है, इसमें आया है। इस तरह से आप उत्तर दे सकते हैं। तो इस तरह से ये फर्स्ट पार्ट जो है मैं समाप्त करता हूँ।